नमस्ते स्टूडेंट, मैं B S Upadhyay visual effect computer division के ऑनलाइन क्लासेस में एक बार फिर स्वागत करता हूं स्टूडेंट। फिर आज हम एक नई टॉपिक लेके आए हैं। ये टॉपिक अकाउंट सेक्शन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हर टॉपिक जो अकाउंट्स में पढ़ा जा रहा है उन टॉपिक को शुरू से अंत तक देखा कीजिए, क्योंकि हर टॉपिक बिजनेस वर्क के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होता है। तो पिछले टॉपिक्स में हम लोग पढ़े थे डिस्काउंट के बारे में, ट्रेड डिस्काउंट के बारे में और उनकी एंट्री TALLY पे कैसे करना है, ये रूल भी आपको बताया गया था। आज हम लोग पढ़ेंगे CASH DISCOUNT क्या होता है, CASH DISCOUNT कितने प्रकार के होते हैं और इसकी एंट्री TALLY पे कैसे की जाती है, इसकी जनरल एंट्री कैसे पास की जाती है। तो आइए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं CASH DISCOUNT. स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं CASH DISCOUNT. तो आपके सामने इसका DEFINITION है, cash discount are reduction in price given to customer to ensure them to steal their bill with a stipulated price or for period payment by cash instead of credit card. For example, five public twenty these means that if the buyer settled his bill within 20 days, he will receive at 5% discount. Okay, I definition इसका हिंदी में जाने DEFINITION. तो नगद बट्टा ग्राहकों से तुरंत अथवा एक निश्चित अवधि के अंदर नगद भुगतान प्राप्त करने के उद्देश्य से जो छूट दी जाती है उसे नगद बट्टा या रोकड़ बट्टा कहते हैं। यानी स्टूडेंट इसमें कहा जा रहा है कि जब किसी व्यक्ति को हम तत्काल पेमेंट, पेमेंट करते हैं या तत्काल मुझे पेमेंट प्राप्त होता है तो उस समय जो छूट ग्राहकों से प्राप्त की जाती है या हमें जो प्राप्त होता है उसे हम CASH DISCOUNT कहते हैं। यानी केवल नगद लेन देन पे ही CASH DISCOUNT को दिखाया जाता है और ये बिल में भी शो की जाती है। आइए स्टूडेंट इसका एग्जाम्पल देखें। तो आपके सामने एग्जाम्पल है, goods sold for cash with 10% cash discount of rupees five thousand, यानी पाँच हज़ार रुपये का नगद माल बेचा हुआ है आपने जिसमें व्यापारिक छूट दिया हुआ है दस परसेंट CASH DISCOUNT. तो आपने क्या करेंगे स्टूडेंट, सबसे पहले पाँच हज़ार में दस परसेंट आप निकाल देंगे तो आएगा पाँच सौ रुपये। तो पाँच हज़ार में पाँच सौ रुपये आपने घटा दिया तो बिल कितने का बना, पैंतालीस सौ रुपये का। तो इसकी जनरल एंट्री पास करेंगे, कैश अकाउंट डेबिट पैंतालीस सौ रुपये, डिस्काउंट आउटवर्ड के डी आर पाँच सौ रुपये, टू सेल पाँच हज़ार रुपये। यानी स्टूडेंट देखा कि इसमें हमें पाँच हज़ार रुपये का जो माल मैं बेचा हूँ उसमें मात्र प्राप्त हुआ पैंतालीस सौ रुपये और पाँच सौ रुपये का डिस्काउंट मैंने सामने वाले कस्टमर को दिया है। इसका नरेशन लिख दीजिए, being good sold for cash with ten percent cash discount. आइए स्टूडेंट इसका अगला एग्जाम्पल देखते हैं।
तो अगला एग्जाम्पल है goods purchase for cash with ten percent cash discount of rupees five thousand, यानी नगद माल आपने खरीदा है पाँच हज़ार का दस परसेंट CASH DISCOUNT पे। तो स्टूडेंट पाँच हज़ार में दस परसेंट निकाल दीजिए, पाँच हज़ार का दस परसेंट हुआ आपका पाँच सौ रुपये। तो पाँच हज़ार में दस परसेंट घटा दीजिए, यानी पाँच सौ रुपये घटा दीजिए, पैंतालीस सौ का बिल बना। इसकी बिलिंग पास करेंगे परचेज की, परचेज अकाउंट डेबिट, कितने का माल आया आपके पास पाँच हज़ार का, टू कैश कितना दिया पैंतालीस सौ रुपये, टू डिस्काउंट रिसीव्ड कितना डिस्काउंट प्राप्त किया पाँच सौ रुपये आपको। तो फायदा पाँच सौ का हुआ, माल आपके पास पाँच हज़ार रुपये का आया और पैंतालीस सौ रुपये का भुगतान किया। इसका नरेशन लिखेंगे being goods purchase for cash with ten percent cash discount. तो ये था आपका नगद। आई एग्जाम्पल इसका कंपाउंड देखें हम लोग, कंपाउंड एंट्री कैसे पास करते हैं। तो अगला स्टूडेंट आपके सामने है compound journal entry trade with cash discount, यानी ट्रेड और CASH DISCOUNT के एंट्री कंपाउंड उधार नगद के साथ कैसे करते हैं। तो स्टूडेंट आपके सामने जो दिया गया है ये goods sold for cash with ten percent trade discount and five percent cash discount of rupees five thousand, यानी नगद माल बेचा गया है दस परसेंट व्यापारिक छूट पे और पाँच परसेंट नगद छूट पे। तो नगद माल आपने बेचने पे यानी टोटल माल कितने बेटा पाँच हज़ार। तो इसकी कैलकुलेशन कैसे करेंगे स्टूडेंट, सबसे पहले पाँच हज़ार का दस परसेंट व्यापारिक छूट निकाल दीजिए जो आपके सामने निकला हुआ है। तो दस परसेंट व्यापारिक छूट निकाल दिया, कितना आया है पाँच सौ रुपये। तो पाँच हज़ार में पाँच सौ रुपये घटा दिया व्यापारिक छूट, तो पैंतालीस सौ का आपका बिल बना। ओके, तो ये बिल आपको पैंतालीस रुपये का पड़ेगा। तो लेकिन आ, ये नगद है तो नगद आपको कितना देना है पैंतालीस सौ रुपये। जब नगद पैंतालीस सौ रुपये आपने कस्टमर को यानी आपने ग्राहक को जो दुकानदार को दिया तो उसमें उसको पाँच सौ रुपये का वापसी और आपको करना पड़ा, यानी पैंतालीस सौ रुपये पाँच सौ रुपये और घट गया, जिसको बोलते हैं CASH DISCOUNT. तो दो सौ पच्चीस का छूट आपने कस्टमर को और दिया है, तो पैंतालीस सौ में दो सौ पच्चीस रुपये घटा दीजिए तो आपको स्टूडेंट कितना प्राप्त हुआ चार हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये प्राप्त हुए। और दुकानदार को दिया आपने, कस्टमर को दिया आपने कितना, यानी कस्टमर को माल कितने का जा रहा है टोटल पाँच हज़ार का जा रहा है, जिसमें व्यापारिक छूट जो नगद उधार दोनों पे प्राप्त होगा। अगर पैसा अभी नहीं देता तो भी दस परसेंट की छूट उसको मिलती, लेकिन उसने पैसा तत्काल दे दिया है इसलिए पाँच परसेंट की छूट उसको और मिल गई। आइए स्टूडेंट इसकी एंट्री कैसे पास करते हैं। इसकी एंट्री पास करेंगे कैश अकाउंट डेबिट, कितना आया चार हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये नगद प्राप्त हुआ। डिस्काउंट आउटवर्ड आपने दिया दो सौ पच्चीस रुपये दिया और माल आपके पास से गया पैंतालीस सौ रुपये का। नरेशन लिख देंगे being good sold for cash with ten percent trade discount and five percent cash discount. आइए स्टूडेंट इसका परचेज की एंट्री कैसे पास करेंगे कंपाउंड के साथ। तो अगला एक कंपाउंड आपके सामने फिर है goods purchase for cash with ten percent trade discount five percent cash discount और रुपीज पाँच हज़ार रुपये, यानी पाँच हज़ार रुपये का आपने नगद माल खरीदा और ये भी नगद खरीदा गया है, जिसमें सेम कंडीशन है कि पाँच हज़ार रुपये दस परसेंट व्यापारिक छूट निकाल दीजिए, पैंतालीस सौ रुपये आया, फिर पैंतालीस सौ रुपये में आपने फिर पाँच सौ पाँच, ये पाँच परसेंट नगद छूट घटा दीजिए तो आपका दो सौ पच्चीस रुपये आया। तो फिर जो पैंतालीस सौ रुपये का था उसमें दो सौ पच्चीस रुपये घटाने के बाद जो बिल बनेगा चार या दो सौ पचहत्तर रुपये का। तो अब स्टूडेंट हमें कितना देना पड़ेगा कस्टमर को, हमारे पास जो माल आएगा परचेज अकाउंट डेबिट कितने का आएगा, पैंतालीस हज़ार का। टू कैश आपने कितना दिया है, चार या दो सौ पचहत्तर। टू डिस्काउंट रिसीव आपको कितना वापस कर दिया उसने, दो सौ पच्चीस रुपये का। ये जनरल एंट्री बन गया आपके सामने। इसका नेशन लिख दीजिए, being goods purchase for cash with ten percent trade discount and five percent cash discount. आइए स्टूडेंट इसका जाने कि कंपाउंड के साथ उधार और नगद की एंट्री कैसे पास करते हैं। तो आपके सामने है कम, फिर ये है goods purchase from Ram on credit with ten percent trade discount, five percent cash discount and fifty percent cash of rupees five thousand. यानी जो आपने राम से माल उधार खरीदा है उस उधार माल की कीमत पाँच हज़ार है, जिसमें व्यापारिक छूट दस परसेंट दे रहे हैं और पाँच परसेंट नगद छूट भी दे रहे हैं, लेकिन सामने वाला ग्राहक यानी जो आपने राम से खरीदा है, राम को आपने पचास परसेंट तत्काल भुगतान कर दिया हुआ है। आइए स्टूडेंट इसी कैलकुलेशन कैसे करते हैं। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, पाँच हज़ार पे दस परसेंट तो आप घटा दीजिए, पाँच सौ रुपये आया है तो पाँच हज़ार में पाँच, पाँच, दस परसेंट घटाएंगे यानी पाँच सौ रुपये, तो कितने का बिल बनेगा, पाँच हज़ार रुपये का, यानी पैंतालीस सौ रुपये का। तो पैंतालीस सौ रुपये ये नेट परचेज पड़ेगा, इतने का माल मुझे पड़ेगा ही, चाहे हम पैसा अभी दे या न दे। लेकिन हम ये जो उधार माल खरीदे हैं उस उधार माल पे मैं सर, यानी राम को तत्काल कितना दे दिया, पचास परसेंट दे दिया है। तो पचास परसेंट जब मैंने दिया हुआ है तो इसमें हमें पाँच परसेंट CASH DISCOUNT भी मिलेगा। तो क्या होगा, पैंतालीस सौ का जो हमें खरीद पड़ रहा उसमें पचास परसेंट पहले सबसे पहले निकाल दीजिए। पैंतालीस सौ में पचास परसेंट कितना आया, बाईस सौ पचास रुपये मैंने उसको तत्काल दिया, यानी राम को आपने पैंतालीस सौ का माल में पचास परसेंट तत्काल दिया, पचास परसेंट की वैल्यू कितना आया, बाईस सौ पचास रुपये, ये निकाल दिया आपने। पैंतालीस सौ में पचास परसेंट बाईस सौ पचास आया। और यहाँ पे अगला स्क्रीन देखिए, तो जो आपको पाँच परसेंट छूट मिल रही है, जितना आपने बाईस सौ पचास पर तत्काल दिया उसमें से पाँच परसेंट की छूट आपको और मिल जाएगी। तो बाईस सौ पचास में पाँच परसेंट निकाल देंगे तो एक हज़ार, सॉरी, एक सौ बारह रुपये पचास पैसे आपको छूट मिला है स्टूडेंट। तो आपने बाईस सौ पचास में एक एक सौ बारह रुपये पचास पैसे घटा दिया तो दो हज़ार एक सौ सैंतीस रुपये पचास पैसे का ही केवल भुगतान किया और आपको छूट कितना मिल गया, एक सौ बारह रुपये पचास पैसे का। अब स्टूडेंट पचास परसेंट का हिसाब तो हो गया और बचा कितना आपको उधारी पचास परसेंट, फिर भी पैंतालीस सौ में पचास परसेंट निकाल दिया तो बाईस सौ पचास की अभी उधारी है जो आपको राम को देना बाकी है। आइए इसकी एंट्री जनरल एंट्री कैसे पास करेंगे, तो परचेज अकाउंट डेबिट कितना है पैंतालीस सौ रुपये, टू कैश कितना दिया दो हज़ार एक सौ सैंतीस रुपये पचास परसेंट नगद दिया, टू डिस्काउंट रिसीव कितना मिला आपको एक सौ बारह रुपये पचास पैसे टू राम। राम को भी कितना देनदारी है, बाईस सौ पचास रुपये का। ये आपकी एक जर्नल एंट्री बन चुकी है स्टूडेंट। इसकी नरेशन लिखिए, being goods purchase from Ram on credit with ten percent trade discount, five percent cash discount and fifty percent cash remain credit. तो ये था आपका परचेज का एंट्री। आइए स्टूडेंट सेल की एंट्री कंपाउंड कैसे पास करेंगे वो देख लेते हैं। तो आपके सामने है कंपाउंड कैश यानी सेल की entry. Goods sold to Ram on credit with ten percent trade discount, five percent cash discount and fifty percent cash and remain credit of rupees five thousand. यानी राम से आपने पाँच हज़ार रुपये का उधार माल खरीदा, राम uh, जो मालिक है राम ने आपको दस परसेंट व्यापारिक छूट दे रहा है, पाँच परसेंट नगद छूट दिया और राम को आपने तत्काल भुगतान कितना कर दिया, पचास परसेंट आपने तत्काल पेमेंट कर दिया उसको। तो आइए इसके स्टूडेंट्स का कैलकुलेशन कैसे करेंगे। सबसे पहले व्यापारिक छूट निकाल दीजिए, पाँच हज़ार में दस परसेंट पाँच सौ रुपये आया, पाँच हज़ार में पैंतालीस रुपये घटा दीजिए, पैंतालीस रुपये आया। तो ये आपका पैंतालीस रुपये नेट सेल हुआ, यानी इतने का माल आपको बेचना ही है। ये आप पैसा अभी देंगे या नहीं देते तो भी आपको इतने का पड़ेगा। तो आपने तत्काल स्टूडेंट राम को कितना पैसा दे दिया, पचास परसेंट उसको तत्काल दे दिया। तो पचास परसेंट जब तत्काल उसको दे दिया आपने तो पैंतालीस सौ में पचास परसेंट हम निकाल दिया, बाईस सौ पचास आया आपका स्टूडेंट। तो इसमें आपको बाईस सौ पचास में यानी पचास परसेंट फिर ये पाँच परसेंट कैश जो छूट मिल रहा है वो आप निकाल दीजिए, तो एक सौ बारह रुपये पचास पैसे आपको छूट देना पड़ा राम को। यानी राम ने बाईस सौ पचास जो आपको दिया था उसमें से उसको वापस कर दिया आपने एक हज़ार एक सॉरी एक सौ बारह रुपये पचास पैसे उसको वापस कर दिया। तो राम को आपने कितना पेमेंट किया, दो हज़ार एक सौ सैंतीस रुपये पचास पैसे वो आपको आपसे उस, आ, उससे, उससे आपको प्राप्त हुआ, यानी एक सौ बारह रुपये पचास पैसे उसको आपने रिटर्न कर दिया। तो आपका पचास परसेंट का हिसाब हो चुका है और पचास परसेंट अभी आपका बाकी है। तो पैंतालीस सौ में पचास परसेंट आपने निकाल दिया तो बाईस सौ पचास रुपये अभी राम को देना हमें बाकी है। तो इसकी एंट्री बनाएंगे, राम डेबिट यानी क्रेडिट में दिखा दिया बाईस सौ पचास रुपये जो बकाया है, टू कैश जो मैंने दो हज़ार एक सौ सैंतीस रुपये पचास पैसे जो देना उसको जो तत्काल मैंने दिया हुआ है, और डिस्काउंट रिसीव जो उसने हमें वापस किया है एक सौ बारह रुपये पचास पैसे मुझे वापस हुआ है, और टू सेल माल कितने का गया है टोटल पैंतालीस सौ रुपये का। तो ये टोटल इसकी है जन, बिल बन गया आपके सामने, उधार और नगद दोनों। इसकी जनरल एंट्री करिए, being good sold to Ram on credit with ten percent trade discount, five percent cash discount and fifty percent cash remain credit. तो ये स्टूडेंट था सेल और परचेज का कंपाउंड एंट्री टीडी सीडी के साथ।
आशा है स्टूडेंट CASH DISCOUNT आपको समझ में आया होगा, CASH DISCOUNT कितने प्रकार के होते हैं और इसकी जर्नल एंट्री कैसे की जाती है। तो हर वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को अपने मित्रों और दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि अकाउंट सेक्शन में अगर कोई मित्र या दोस्त या खुद आप बिजनेस या अकाउंट या, या आपका खुद का बिजनेस हो या कहीं आप जॉब करना चाहते हैं तो हर टॉपिक आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखा कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और अगला वीडियो पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, जहां पे हम जानेंगे स्टूडेंट कि लॉस बाय फायर क्या होता है और क्लेम की एंट्री कैसे पास की जाती है। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।